अगर आप अचार खाने के शौकीन हैं तो एक बार ये वाला अचार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। प्याज और हरी मिर्च का ये तीखा चटपटा अचार आपके खाने में चार चाँद लगा देगा। ये अचार बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है और बहुत टेस्टी बनता है। ये प्याज मिर्ची का अचार एकदम यूनिक है। इसे आप छोले भटूरे, दाल चावल, दाल रोटी, छोले कुलचे या फिर सिर्फ आप रोटी और पराठों के साथ भी ये अचार सर्व करेंगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है। ज़रूर ट्राई करें इजी सी रेसिपी और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज हम प्याज और हरी मिर्च का इंस्टेंट अचार बनाएँगे। ये अचार बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो लाल प्याज लिए हैं और ये थोड़े बड़े साइज़ में हैं और हरी मिर्चियाँ ली हैं लगभग 50 ग्राम के करीब। मिर्चियों को अच्छे से वॉश करके हमने सुखा लिया है। उसके बाद हम इनका ये डंठल तोड़कर अलग कर लेंगे। आप ये अचार मिर्चियों के डंठल के साथ भी बना सकते हैं। अब मिर्चियों को कट कर लेंगे तो मिर्चियों को आप अपनी पसंद के अनुसार काट सकते हैं, छोटे टुकड़े कर सकते हैं या फिर इस तरीके से लंबाई में काटें और नीचे से थोड़ा जुड़ा रखें। मिर्चियों को दो भागों में भी डिवाइड कर सकते हैं। यदि आपको स्पाइसी अचार नहीं पसंद है तो आप इनके बीच मिर्चियों को थोड़ा झटक कर अलग कर लें। ऐसे मिर्च और प्याज का अचार थोड़ा कम स्पाइसी बनेगा। अब मिर्चियाँ कट करके तैयार हैं। अब हम यहाँ पर प्याज को भी छील कर धोकर काट लेंगे। प्याज को टॉप टू बॉटम यानी कि हेड टू टो ऐसे दो भागों में डिवाइड करेंगे। उसके बाद इन्हें पतले लंबे स्लाइसेस में कट कर लेंगे। आप ये अचार बनाने के लिए छोटे onion का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो सांभर में ऐड किया जाता है। अब आइए चलते हैं अचार बनाने के प्रोसेस की तरफ। एक मिक्सिंग बोल के अंदर प्याज और मिर्च शिफ्ट कर लेंगे। उसके बाद इसके अंदर कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे। बहुत ही बेसिक और कम मसाले जाएँगे। नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार या फिर दो छोटे चम्मच। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब। कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे सिर्फ अच्छे कलर के लिए। काला नमक ऐड कर लेंगे आधे छोटे चम्मच के करीब। आधी छोटे चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और दो बड़े चम्मच वाइट विनेगर ऐड करेंगे। इसकी जगह पर आप गन्ने का सिरका या फिर जामुन का सिरका भी ऐड कर सकते हैं या फिर एप्पल साइडर विनेगर। तो दोस्तों इसे अच्छे से अपने हाथों से मसल कर मिक्स कर लेंगे सभी मसालों को, ताकि मसाले सभी पीसेस पे अच्छे से कोट हो सकें। यदि आप विनेगर नहीं खाते हैं तो आप इसमें लेमन जूस ऐड कर सकते हैं और अगर आपको विनेगर की रेसिपी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा प्लीज़। ये एक मैरिनेशन प्रोसेस है, इससे अचार में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। एक तड़का पैन लेंगे, इसके अंदर दो चम्मच के करीब सरसों का तेल गरम करेंगे। आप तेल कोई भी ऐड कर सकते हो। एकदम धुआंधार तेल गरम हो चुका है। इसके अंदर कुछ अचारी मसालों से तड़का देंगे। हम इसके अंदर आधी छोटी चम्मच के करीब राई ऐड कर लेंगे और एक छोटी चम्मच कलौंजी और सौंफ ऐड करेंगे। कलौंजी यानी कि निजला सीड्स या फिर हिंदी में इसे मंगरेला भी बोलते हैं। मसाले बहुत अच्छे से चटक चुके हैं। गैस की आंच को बंद करेंगे और इसके अंदर दो से तीन पिंच हींग ऐड कर लेंगे। बस हमारा तड़का तैयार है और इसे प्याज और मिर्च के अचार के ऊपर ऐड कर लेंगे।
फटाफट इसे मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ढक कर रखेंगे ताकि सभी मसाले और ये जो तड़का हमने लगाया है, इन सभी चीज़ों का प्रॉपर इस अचार के अंदर टेस्ट आ पाए। तो ये अचार बहुत ही सिंपल तरीके से बना है और बहुत जल्दी बनकर तैयार हुआ है। यदि आप चाहते हैं कि ये अचार आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकें तो आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में डालें, उसके बाद इसे फ्रिज के अंदर स्टोर करें। अचार को आप महीने दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। बस आपने इसे मॉइस्चर से बचाना है। इसके अंदर गीला चम्मच या गीले हाथ इस्तेमाल नहीं करने हैं इसे निकालने के दौरान। ये अचार बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग बना है, इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। बिल्कुल बेसिक मसालों के साथ, बहुत ही कम मसाले और तेल के साथ ये अचार रेडी हुआ है। तो ज़रूर ट्राई करें ये मिर्च और प्याज की चटपटी सी रेसिपी, एकदम सिंपल है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching.